नमस्कार, सुप्रभात, सत श्री अकाल। तो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करती हूं आप सब खैरियत होंगे। आजकल का मौसम भी बहुत सुहाना हो रहा है। Keep Moving Movement के पहले सेशन में हमने सीखा था कि हमें खुद को खूब सारी सकारात्मक कहानियां सुनानी चाहिए। जितनी सकारात्मक कहानियां हम खुद को सुनाएंगे, उतना ही अधिक शक्तिशाली हमारा जीवन होगा। तो आशा करते हैं कि आप सबने एक नकारात्मक कहानी जरूर ऐसी सोची होगी जो तब से लेके अब तक अपने आप को नहीं सुनाई होगी और केवल उसके सकारात्मक संस्करण पर ही आपका जीवन चल रहा है। Keep Moving Movement के सेशन नंबर टू में हमने सीखा था कि महानायक के पथ पर चलने के लिए कोई अद्भुत शक्तियों की जरूरत नहीं होती है। चार सरल शक्तियों का इस्तेमाल करके भी हम महानायक के पथ पर चल सकते हैं, जो थी कृतज्ञता, हंसी, महत्वाकांक्षी होना और अपने और दूसरों के विकास के बारे में सोचना। याद है आप सबको ग्लैड वुमेन से मिले थे हम? Gratitude, laughter, ambition and development. Session number three में हमने काफी कुछ सीखा था, जैसे कि एक में बहुत शक्ति होती है। अगर एक इंसान ठान ले कि उसे कुछ बड़ा और अच्छा बदलाव लाना है तो वो महानायक के पद पर अकेला ही नहीं चलता। अपनी खूबियों और शक्तियों को इस्तेमाल कर कर वो ऊंचाइयों तक पहुंचता है और दूसरों को भी प्रभावित करता है कि उसके साथ उस पथ पर चले। हमने ये भी जाना था कि विजेता, नायक और महानायक में क्या फर्क होता है, और हम सब ने तकरीबन ठान लिया था कि हमें महानायक के पद पर चलना ही है और हम इसके लिए पूरी कोशिश करेंगे। अंत में मैंने आपसे दो सवाल पूछे थे कि आप सौ वर्ष में यानी कि सन दो हज़ार सैंतालीस में भारत को कैसा देखना चाहते हैं और उसमें खुद का क्या योगदान देना चाहते हैं। हाँ, हम जानते हैं कि आपने इन दो सवालों के बारे में केवल सोचा ही नहीं, एक मिनट का वीडियो बनाकर भी हमें भेजा है और हमने भी आपकी वीडियोस देखी और हमें बहुत अच्छा लगा, उसके लिए धन्यवाद। चलिए, जब हमने इतना सब कुछ जान लिया तो अब हम जानने की कोशिश करते हैं Keep Moving Movement के सेशन नंबर फोर में कि सही सांस का क्या महत्व होता है। सांस मतलब जो हम सांस लेते हैं, सास बहू वाली सांस पर मत चले जाइएगा। चलिए कोशिश करते हैं कि हम इस सेशन में सीखें कि सही सांस का क्या महत्व है, इसीलिए इसका नाम है सही सांस सही जिंदगी।
हम सब ये जानते हैं कि समय अद्भुत व्यक्तियों की विशाल सरणी का साक्षी है। उनमें से कुछ महान नेता थे तो कुछ निर्भय योद्धा थे, कुछ उत्साही खोजकर्ता थे तो कुछ निडर सपने देखने की हिम्मत रखते थे। ये सभी लोग इस दुनिया में कुछ ना कुछ बदलाव लाए और अपना एक बड़ा योगदान दे गए। लेकिन ये सभी लोग समान नहीं थे, हर एक की एक अलग-अलग खूबी थी। क्या आप और मैं या कोई भी दो व्यक्ति आपस में पूरी तरह समान हो सकते हैं? नहीं ना। हमेशा एक खूबी, एक आदत, एक कमी, कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर होती है जो आपको, मुझे या दुनिया में किन्हीं भी दो इंसानों को एकदम विशेष बताए। यानी कि हम सब ही विशेष होते हैं, हम अपने आप में अलग होते हैं। क्या आपने कभी देखा है दो जुड़वा भाई बहनों को भी? वो भी देखने में भले ही एक जैसे हों, लेकिन उनकी कोई ना कोई एक आदत या एक खूबी ऐसी जरूर होती है जो उन्हें अलग बनाती है। तो हमें अगर अपनी विशेषता या अपनी खासियत को इस्तेमाल कर कर ऊंचाइयों तक पहुंचना है तो क्या करना पड़ेगा? सिर्फ दो चीजें। एक, हमें अपनी भावनाओं पर काबू पाना पड़ेगा और दूसरा, हमें अपने विचारों पर काबू पाना पड़ेगा। क्योंकि जब हम अपनी भावनाओं और विचारों पर काबू पा सकते हैं तभी हम अपने मन को स्थिर रख सकते हैं और एक अच्छी तरह से सोच सकते हैं। जितने भी महानायक हो चुके हैं और जो भी अभी हैं, तो क्या हम उनके जैसे बनने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं या हमें उनके जैसा कुछ भी नहीं मिला? बिल्कुल मिला है। एक चीज है जो उनमें और हम में समान है, भगवान ने उन्हें भी सांस लेने की क्षमता दी है और हमें भी। सिर्फ सांस को सही तरह से कैसे उपयोग करना है ये हमारे हाथ में होता है। तो आइए हम उनके रहस्यों को जानें और उनके कौशल में निपुण हों। ये सांस लेने की कुछ तकनीक जो मैं आपसे थोड़ी देर में आपको बताने जा रही हूँ, आपको जिंदगी के कई पहलू में मदद करेंगी, जैसे कि स्वस्थ रहना, सुशोभित रहना, क्षमाशील होना, मन शांत रहना, अपना ध्यान हमेशा केंद्रित रखना, सकारात्मक होना। ये सभी गुण आप अपने आप में जरूर पाएंगे। और इन सब गुणों को प्राप्त करने के लिए आपको ये तकनीक में से कुछ चार पांच तकनीक रोज की जिंदगी में करनी होंगी। केवल 20 मिनट सुबह के, शाम के और दोपहर के समय से निकालकर अगर आप ये तकनीक में से तीन चार तकनीक करें तो जरूर आप ये सब गुण अपने जीवन में अपने आप में प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों, क्या आप सब तैयार हैं उन महानायकों के रहस्य को सीखने के लिए?
चलिए हम आपको कुछ तरीके सिखाते हैं। सबसे पहला तरीका है सांस लेने का, जिसका नाम है रोमांचकारी सांस। ये सांस डर का सामना करने के लिए होती है। सबसे बड़ा डर ही आपके लिए वास्तव में सबसे बड़ा अवसर है। चलिए शुरू करें। सबसे पहले अपने लिए एक शांत कोना ढूंढ लीजिए। अब फर्श पर बैठें, कुर्सी पर बैठें या मेरी तरह खड़े रहें। याद रहे, आपकी पीठ सीधी रहनी चाहिए और गर्दन और कंधों को आराम मिलना चाहिए। चेहरे पर एक मुस्कुराहट रखें। आशा करते हैं आप सबने ये सब कर लिया होगा। अब पहले मैं आपको समझाऊंगी कि ये लेना, ये तरीका कैसे अपनाना है। उसके बाद हम कम से कम तीन से चार बार ये करेंगे। सबसे पहले आपको अपने व्यक्तित्व तरीके से सांस लेनी है। जब व्यक्तित्व तरीके से सांस लेते समय आपका ध्यान पूरी तरह अपनी सांस पर केंद्रित हो जाए, तब ये तीन से चार स्टेप्स करने हैं। सबसे पहले एक गहरी सांस अंदर लेंगे, पेट से हवा भरते हुए छाती तक लाएंगे, फिर केवल तीन सेकंड उस सांस को रोकेंगे और फिर धीरे-धीरे मुंह से हवा बाहर निकालते हुए पेट को ढीला छोड़ेंगे। मैं आपको एक बार करके दिखाती हूँ। गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन। अब सांस धीरे-धीरे बाहर। ऐसा हम तीन से चार बारी करेंगे। तो क्या आप तैयार हैं? ठीक है, अब हम शुरू करते हैं। कम से कम तीन बार करेंगे। मैं एक, दो, तीन का काउंट तीन बार जरूर दूंगी। गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन। सांस मुंह से बाहर निकालिए। फिर से गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन। सांस मुंह से बाहर निकालिए। फिर से एक बार गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन। सांस मुंह से बाहर निकालिए।
अब मुस्कुराइए और धीरे-धीरे अपनी आंखें खोलिए। अब आपको कुछ आराम महसूस हो रहा होगा। मन में थोड़ी सी घबराहट या डर इस तकनीक को सीखने से पहले होगा तो वो जरूर कम हो गया होगा। यानी कि अब हम सब साहसी बन चुके हैं, है ना? क्योंकि आपने एक साहस कार्य काम किया है, गहरी सांस अंदर लेने का। हाँ, साहसी से मुझे याद आया सनी देओल के बारे में। क्या आप सबको उनका वो गाना याद है, यारा ओ यारा? उसमें वो साहस वाला स्टेप ही करते हैं। खैर, ये सब मजाक की बातें थी, फिर भी हमें बड़ा मजा आया और हम सब साहसी बन चुके हैं। अब हम दूसरी तकनीक सीखेंगे जिसका नाम है सागर प्राप्ति सांस। जब भी हम थोड़े निराश होते हैं या चिड़चिड़े होते हैं तो हम समुद्र की लहरों के सामने जाकर बैठ जाएं तो हमारे मन को अच्छा प्रतीत होता है, होता है ना? मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। तो सागर प्राप्ति सांस निराशा और चिड़चिड़ेपन को दूर करने के लिए बहुत काम आती है। जब हम अपनी भावनाओं पर काबू पा सकते हैं तभी हम अपनी प्रतिक्रियाओं पर भी काबू पा सकते हैं। चलिए दोस्तों, तकनीक की शुरुआत करते हैं। फिर से अगर आप शांत कोने में बैठे हैं तो वहीं बैठे रहिए, खड़े रहिए, फर्श पर बैठिए या कुर्सी पर बैठिए। पीठ सीधी रखिए, गर्दन और कंधों को आराम दीजिए और आंखें बंद कर कर व्यक्तित्व तरीके से सांस लेने की कोशिश करिए। जब व्यक्तित्व तरीके से सांस लेते समय आपका पूरा ध्यान अपनी सांस पर आए तो नाक से एक गहरी सांस अंदर लीजिए, पेट से हवा भरते हुए छाती तक लाइए और होठ बंद रखिए। और सांस अंदर लेते समय एक आवाज आनी चाहिए, बिल्कुल ऐसे। और जब आप सांस बाहर छोड़ेंगे यानी कि मुंह खोलकर, तब भी एक आवाज आनी चाहिए, बिल्कुल ऐसे। जब आप ऐसा करेंगे तो आपको प्रतीत होगा कि एक ध्वनि है। वो ध्वनि समुद्र की आती जाती लहरों की तरह है और आपको ऐसा लगने लगेगा कि आप एक समुद्र के सामने बैठे हैं। चलिए ऐसा हम पांच बार करते हैं और याद रहे आपको कम से कम सात बार जरूर करना है। आज अगर कर सकते हैं तो बिल्कुल, और नहीं तो रोज सात बार जरूर करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सागर प्राप्ति सांस की।
अब धीरे से अपनी आंखें खोलिए। पहले तो हम साहसी बने थे, अब अगर थोड़ा सा भी चिड़चिड़ापन किसी काम ना होने की वजह से या थोड़ी सी भी निराशा होगी आज के लिए आपके मन में, तो वो ज़रूर हट गई होगी। सहजता से मुस्कुराइए और इस अच्छी भावना का आनंद लीजिए। अब हम पहुंचते हैं तीसरी तकनीक पर, यानी कि ऊर्जाकारी सांस। थकावट और कम ऊर्जा से निपटने के लिए ये सांस लेने का तरीका बहुत काम आता है। याद रहे, आपके शरीर में ऊर्जा का स्तर जितना होगा उतना ही अधिक आप अपने काम का अच्छे से प्रदर्शन कर पाएंगे। वैसे ही एक शांत जगह पर बैठिए, फर्श पर, कुर्सी पर या मेरी तरह खड़े रहिए। एकदम आराम से रहिए। गर्दन और कंधों को आराम दें और पीठ सीधी रखें। व्यक्तित्व तरीके से सांस लेना शुरू कीजिए और जब ऐसा करते करते आपका पूरा ध्यान आपकी सांस की तरफ केंद्रित हो, तब एक गहरी सांस अंदर लेनी है और अपने दाहिने हाथ से दाहिने नथुने को ऐसे बंद करना है और जब सांस बाहर निकालनी है तो कम से कम 10 बार दूसरे नथुने से हवा अंदर बाहर जानी चाहिए। और जब हवा अंदर बाहर जा रही है तब आप अपने पेट का सिकुड़ना और खुलना महसूस कर पाएंगे। एक बार मैं आपको करके दिखाती हूँ। अब बाहिने नथुने को भी बंद करके दाहिने नथुने से 10 त्वरित ऐसे करिए। अब दोनों नाक के छिद्रों को खोल दीजिए और 10 त्वरित ऐसे करिए।
ये एक बार है, ऐसा कम से कम सात बार जरूर करें। तो चलिए हम कोशिश करते हैं कि आज के दिन तीन से चार बार अभी के लिए जरूर कर पाएं। गहरी सांस अंदर लीजिए, दाहिना नथुना बंद, दाहिना नथुना बंद, दोनों छिद्रों को खोलकर हम दो बार और करने की कोशिश करते हैं। अब आप मेरे साथ साथ करिए। एक आखिरी बार। अब सहजता से मुस्कुराइए और धीरे-धीरे अपनी आंखें खोलिए। ऐसा कम से कम सात बार जरूर करें। अब अगर आपको थोड़ी सी भी थकावट महसूस हो रही थी तो अब ऊर्जा का स्तर आपके शरीर में थोड़ा बढ़ गया होगा। तो चलिए इसी बात पर हम एक उंगली आसमान की तरफ उठाते हैं और देखकर कहते हैं, हाँ। कैसा महसूस हो रहा है दोस्तों ये तीन तकनीक सीखकर? पहला हमने सीखा रोमांचकारी सांस, जिससे आप थोड़े साहसी बन गए होंगे। दूसरा हमने सीखा सागर प्राप्ति सांस, जिससे आपके मन में कोई भी निराशा या चिड़चिड़ापन आज के दिन तो पक्का ही कम हो गया होगा। और तीसरा हमने सीखा ऊर्जाकारी सांस, जो आपके शरीर में ऊर्जा का स्तर बढ़ा देती है।
अब ये सब सीखने के बाद हम सीखेंगे मधुमक्खी की सांस। क्या आपने कभी मधुमक्खी को सांस लेते हुए सुना है? नहीं तो आज सुनिए और आज सीखिए मधुमक्खी कैसे सांस ले सकती है। ये सांस लेने का तरीका एक अति सक्रिय विचलित मन को जीतने के लिए है। यदि आपका ध्यान केंद्रित रहता है तो आप खूब शक्तिशाली रहते हैं, मन से भी और तन से भी। तो चलिए शुरू करते हैं। एक शांत जगह पर, फर्श पर, कुर्सी पर बैठ जाएं या खड़े रहें। कंधे और गर्दन को आराम दे और पीठ सीधी रहे। आंख बंद करके व्यक्तित्व तरीके से सांस लीजिए और जब आपका पूरा ध्यान सांस की तरफ केंद्रित हो जाए तब एक गहरी सांस अंदर लेनी है, पेट से छाती की तरफ हवा खींचनी है। फिर अपने दोनों हाथों को एकदम ऐसे कान पे रख दे, सिर्फ हथेलियों को, इसको ऐसे कान पे रख दे और जब सांस बाहर निकालें तो एक मधुमक्खी की तरह गुनगुनाएं। एक बार मैं आपको करके दिखाती हूँ। ऐसा आपको सात बार करना है। चलिए हम कुछ बार अभी करते हैं। शुरू करें। गहरी सांस अंदर, हथेली कान पर, सांस छोड़ते हुए गुनगुनाएं। अब हम तीन बार और करेंगे। मेरे साथ करने की कोशिश करिए। एक आखिरी बार। अब अपनी आंखों को धीरे धीरे खोलिए और सहजता से मुस्कुराइए।
ऐसा करने से निश्चित रूप से अति सक्रिय विचलित मन को काबू में पाया जा सकता है या जीता जा सकता है। तो दोस्तों, चार तकनीक सीखने के बाद कैसा लग रहा है? ये तो सब थोड़ी आसान तकनीक थी। चलिए अब हम शुरू करते हैं पांचवी तकनीक, लोहे करनी सांस। यदि आपको नींद की नींद की कमी है, बेचैनी होती है, व्याकुलता होती है या उत्तेजना को जीतने के लिए ये सांस लेने का तरीका बहुत काम आता है। एक उत्तेजित मन एक शैतान की कार्यशाला की तरह होता है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं लोहे करनी सांस की तकनीक। शांत कोने में बैठ जाइए, फर्श पर बैठिए, कुर्सी पर बैठिए या खड़े रहिए। याद रहे, पीठ को सीधा रखना है और कंधे और गर्दन को आराम मिलना चाहिए। ये दो चीजें हर सांस लेने की तकनीक में जरूर होनी चाहिए, नहीं तो सांस लेने के बाद या वो तकनीक सीखने के बाद भी आप वैसा महसूस नहीं कर पाएंगे जैसा आपको करना चाहिए। तो कंधे और गर्दन को आराम दें और पीठ सीधी रखें। अब अपनी आंखें बंद कर कर व्यक्तित्व तरीके से सांस लीजिए। जब पूरा ध्यान आपकी सांस की तरफ केंद्रित होने लगे तब हम शरीर के एक-एक भाग पर ध्यान देंगे। जैसे कि जब मैं गहरी सांस अंदर ले रही हूं तब मैं पांच तक गिनूंगी और पांच तक गिनते समय पैर के तलुओं को एकदम लोहे की तरह कठोर बना लूंगी। एकदम लोहे की तरह कठोर बनाने के बाद अपनी पैर की उंगलियों को आसमान की तरफ करूंगी। ये सब हमें पांच तक गिनना है। गहरी सांस अंदर लेते हुए अपने पैरों के तलुओं को कठोर बनाएं और अपनी उंगलियों को आसमान की तरफ कर लें। जब ऐसा कर ले तो एक सेकंड के लिए सांस रोके और सांस बाहर छोड़ते समय पैरों के तलुओं को आराम दें और उंगलियां नीचे कर लें। ऐसा कर कर जिस जिस शरीर के भाग पर मैं ध्यान केंद्रित करने को कहूंगी वैसा वैसा आपको करना होगा। यानी कि पांच तक गिनते हुए गहरी सांस लेते हुए अगर मैं बोलूं कि आपको अपनी जांघों की मांसपेशियों को लोहे की तरह कठोर बनाना है तो पांच तक गहरी सांस अंदर लीजिए, जांघों की मांसपेशियों को लोहे की तरह कठोर बनाइए और फिर बाहर सांस लेते समय उनको ढीला छोड़िए। तो शुरू करें।
ये थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। चलिए कोशिश करते हैं इसको करने की। हर भाग के लिए मैं एक बार पांच तक आपको गिनती दूंगी और उस भाग का नाम पहले लूंगी। सबसे पहले अपनी सांस पर ध्यान केंद्रित करिए। अब तलुओं की मांसपेशियों को कठोर कर लीजिए, एकदम लोहे की तरह, और उंगलियां ऊपर उठाते हुए पांच तक गिनिए और गहरी सांस अंदर लीजिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब सांस बाहर छोड़ते समय उन मांसपेशियों को ढीला छोड़ दीजिए। अब सांस अंदर लेते समय पांच तक गिनते समय जांघों की मांसपेशियों को एकदम लोहे की तरह कठोर बनाएं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब सांस बाहर छोड़ें और उनको ढीला छोड़ दें। अब हम ये कूल्हों के साथ करेंगे। गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन, चार, पाँच। सांस बाहर और मांसपेशियों को ढीला छोड़ें। अब हम ये पेट के साथ करेंगे। गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन, चार, पाँच। सांस बाहर और मांसपेशियों को ढीला छोड़ें। अब हम ये पूरे हाथों के साथ करेंगे, पूरा हाथ। गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन, चार, पाँच। सांस बाहर और मांसपेशियों को ढीला छोड़ें। अब हम ये कंधों के साथ करेंगे। गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब मांसपेशियों को ढीला छोड़े और सांस बाहर लें। अब हम ये गर्दन के साथ करेंगे। गहरी सांस अंदर, एक, दो, तीन, चार, पाँच। सांस बाहर और मांसपेशियों को ढीला छोड़ें। अब अपने मुख की मांसपेशियों के साथ करेंगे। गहरी सांस अंदर। एक, दो, तीन, चार, पाँच। सांस बाहर और मांसपेशियों को ढीला छोड़ें। ऐसा तब तक करते रहें जब तक आपके शरीर में आपको आराम की अनुभूति ना हो। और जब आराम की अनुभूति हो जाए तो अपनी आंखें धीरे से खोलें और सहजता से मुस्कुराएं। याद रहे, हर एक तकनीक के बाद सहजता से मुस्कुराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हर एक तकनीक करने के बाद आपको कुछ ना कुछ अलग और अच्छा महसूस होगा। अब हमने थोड़ा मुश्किल तकनीक को सीख लिया है, तो चलिए अब थोड़ी हल्की तकनीक सीखते हैं। विजेता की सांस। ये सांस लेने का तरीका डर, तनाव और संघर्ष को कम करता है। याद रहे, एक शांत मन ही एक आश्वस्त मन होता है। जब आप अपने मन को शांत रख पाएंगे तभी तो आप जीत पाएंगे। याद है, कभी नृत्य करने से पहले और किसी स्टेज पर जाने से पहले आपको कैसा महसूस होता है? थोड़ी मन में घबराहट होती है, लेकिन अगर आपको विजेता रहना है तो आपको वो घबराहट पर काबू पाना होगा और अपने मन को शांत रखते हुए प्रदर्शन करना होगा। तो चलिए हम सीखते हैं कि विजेता की सांस कैसी होती है। शांत कोने पर, फर्श पर, कुर्सी पर बैठ जाएं या आराम से खड़े रहें। पीठ सीधी रखें, कंधे और गर्दन को एकदम आराम दें। व्यक्तित्व तरीके से सांस लेते समय आंख बंद करें और पूरा ध्यान सांस पर केंद्रित करें। जब पूरी तरह आपका ध्यान सांस पर केंद्रित होने लगे तो अपने दाहिने हाथ की हथेली को अपने पेट के बटन यानी कि टुडी पर रखें। जब आप ऐसा कर चुके हैं तब आप एक नाक से गहरी सांस लें। सांस लेते समय जब हवा पेट के अंदर से खींचकर छाती तक आ रही है तब आप पेट को फूलता हुआ महसूस करेंगे और जब आप सांस बाहर लेंगे तो पेट को अंदर जाते हुए, नीचे जाते हुए महसूस करेंगे। तो ये महसूस करें और ऐसा कम से कम सात बार ज़रूर करें। कुछ बार हम अभी करते हैं। तो हम शुरू करते हैं। गहरी सांस अंदर, सांस बाहर, गहरी सांस अंदर, सांस बाहर, गहरी सांस अंदर, सांस बाहर, गहरी सांस अंदर, सांस बाहर। अपने आप को ताकतवर महसूस करें, एक विजेता की तरह, और अपनी आंखें धीरे-धीरे खोलें और सहजता से मुस्कुराएं। आपको विजेता की तरह महसूस हो रहा है कि नहीं? ये थोड़ा सरल तकनीक थी, लेकिन इससे हमें बहुत ताकत मिलती है। अभी तक हमने छह तकनीक सीख ली हैं। अब अपने आप को ऐसे करके शाबाशी दें और ये तकनीक रोज कम से कम सात बार जरूर करें। तो दोस्तों, अब हमने छह तकनीक सीख ली हैं। कैसा लग रहा है आपको? क्या आज तक आपने एक साथ ऐसी छह तकनीक सीखी हैं? मैंने तो नहीं सीखी, लेकिन आज जरूर सिखाई हैं। चलिए अब हम सब अपने आप को शाबाशी देते हैं। क्या आपको मालूम है खुद को शाबाशी कैसे देते हैं? ऐसे। अब हम साहसी, ताकतवर महसूस कर चुके हैं। कोई निराशा, कोई चिड़चिड़ापन या हमारी ऊर्जा कम थी तो वो सब भी हमारे शरीर से जा चुका है, हमारे मन से जा चुका है। अब घूमने का मन हो रहा है क्या? वैसे तो सब बंद है, लेकिन आजकल काफी कुछ खुल चुका है। हाँ, जब हम घूमने जाते हैं और हम कोई जगह ढूंढ रहे होते हैं और वो हमें नहीं मिलती तो हम बेचैन हो जाते हैं। तो ऐसे में अपने मन को शांत रखने के लिए क्या किया जाए? चलिए आज हम सीखते हैं खोजकर्ता की सांस। खोजकर्ता की सांस आपको मदद करती है कि आप अपने मन को शांत रख पाए। जितना आप अपने मन को शांत रखेंगे उतनी आसानी से आप वो जगह ढूंढ लेंगे। याद रहे दोस्तों, गति जीवन है। जीवन में जब गति होती है तभी अच्छा लगता है। एकदम रुक जाना, स्थिर रहना पूरी तरह किसी को भी पसंद नहीं आता है, लेकिन हाँ, बीच-बीच में जरूर रुकना चाहिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं खोजकर्ता की सांस का तरीका। एक शांत कोना ढूंढ लीजिए।
इसको हम खड़े रहकर कर सकते हैं और इस तकनीक में आपको कम से कम 50 बार आगे चलना होगा, यानी कि 50 कदम आगे रखने होंगे। तो ऐसा बताते हैं कि इस तकनीक को करने के लिए आपको एक खुली जगह चाहिए। अपनी कक्षा में ये ना करें, लेकिन अगर आप अपने कमरे में हैं या आप कहीं ऐसी जगह बाहर हैं जहां आप थोड़ा-थोड़ा चल सकते हैं, तो ये जैसे मैं अभी बताऊंगी वैसे करें, नहीं तो अपनी जगह पर खड़े रहकर सुने और इसको बाद में वैसे ही करें जैसे अभी बताया गया है। इस तकनीक में सबसे पहले तो आप खड़े रहिए, अपने पैरों को पूरी तरह जमीन से जोड़ लीजिए, तलुओं को पूरी तरह जमीन से जुड़ा हुआ महसूस कीजिए। फिर अपनी पीठ को सीधी रखिए, अपने गर्दन और कंधों को आराम दीजिए। आंखें खुली भी रख सकते हैं, अगर आप किसी सुरक्षित जगह पे हैं तो आंखें बंद करके करें। उसके बाद व्यक्तित्व तरीके से सांस लें। जब आपका पूरा ध्यान सांस की तरफ केंद्रित होने लगे, तब गहरी सांस अंदर लेते समय तीन कदम आगे चलें, एक, दो और तीन। और सांस बाहर छोड़ते समय जैसा आपको ठीक लगे तीन या चार कदम आगे चलें, एक, दो, तीन, चार। ऐसा रोज कम से कम सात बार करना है। और अगर आपका काम घूमना है या आपके काम में घूमने का काम ज्यादा होता है तो ये बहुत मदद करेगा। तो अभी के लिए मैं अपनी जगह पर पूरी तरह खड़ी रहूंगी और आपको सिर्फ गिनती दूंगी। यदि आप किसी सुरक्षित जगह पे हैं, खुली जगह पे हैं जहां आप आगे चल सकते हैं, तो ज़रूर इसको एकदम वैसे ही करें जैसे अभी मैंने बताया। लेकिन अगर आप नहीं चल सकते तो खड़े-खड़े करने की कोशिश करें। तो चलिए शुरू करते हैं। गहरी सांस अंदर, तीन कदम आगे। अब तीन या चार कदम आगे लेते हुए गहरी सांस बाहर। गहरी सांस अंदर लेते हुए तीन कदम आगे, गहरी सांस बाहर निकालते हुए चार कदम या तीन कदम आगे।
गहरी सांस अंदर, तीन कदम आगे, सांस बाहर, तीन या चार कदम आगे। गहरी सांस अंदर, तीन कदम आगे, सांस बाहर, तीन या चार कदम आगे। ऐसा तब तक करते रहें जब तक आप अपने गंतव्य तक नहीं पहुँच जाएँ। अब आँखें खोलिए धीरे से और सहजता से मुस्कुराइए। दोस्तों, अब तो हमने सात तकनीक सीख ली हैं। खैर, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। ऊर्जा का स्तर काफी है और मन भी बहुत अच्छा और शांत महसूस कर रहा है। आशा करती हूँ आप सबको भी ऐसा ही लग रहा होगा। अब जो हम सीखने जा रहे हैं वो बहुत ज़रूरी है और बहुत अहम है। इसे कहते हैं ब्रह्मांड की सांस। ब्रह्मांड की सांस लेने का तरीका आपको अपराध बोध, शर्म और उदासी से दूर करता है। याद रहे, नकारात्मक भावनाएँ हमारी क्षमता को कम करती हैं और हम अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते या हमारी जिंदगी ठहरी हुई सी हो जाती है। हमें अपने मन में किसी भी समय नकारात्मक भावनाओं को नहीं आने देना चाहिए या उसका प्रभाव बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए इसको हम शुरू करते हैं और ये आज का आखिरी तरीका है, लेकिन इस तरीके को करने के लिए और सीखने के लिए आप सभी को मुझसे पूरी तरह जुड़ना होगा। पूरी तरह मेरे से जुड़ जाइए, पूरी तरह मुझसे जुड़ा हुआ महसूस करिए और अपना आत्मसमर्पण कर दीजिए। जैसा जैसा मैं बोलूँगी उसको ध्यान से सुनिएगा और अच्छे से करिएगा, तो आप जितनी भी नकारात्मक भावनाएँ आपके मन में होंगी वो ज़रूर कम होंगी। याद रहे, आपको आत्मसमर्पण करना है और मुझसे पूरी तरह जुड़ जाना है, ताकि जो भी मैं कहूँ वो आपके मन में अच्छे से जाए और आप ये तरीका अच्छे से अपना पाएं। तो चलिए शुरू करते हैं ब्रह्मांड की सांस। सबसे पहले एक शांत कोने में फर्श पर या कुर्सी पर बैठ जाइए या खड़े रहे। पीठ को एकदम सीधा रखिए, गर्दन और कंधों को आराम दीजिए। व्यक्तित्व तरीके से आँख बंद करके सांस लें।
अब ऐसे सांस लेते समय जब आपका पूरा ध्यान आपकी सांस की तरफ केंद्रित हो तो आपको एक गहरी सांस लेनी है और ऐसी कल्पना करनी है जब आप पेट से छाती की तरफ हवा अंदर खींच रहे हैं कि आपके मन में जितनी भी बुरी भावनाएं हैं वो आपके पेट में और छाती में तैरते हुए धूल के कण के समान हैं। जब आप अपनी सांस रोकते हैं तो ऐसा सोचिए कि एक बॉल में इकट्ठा हुई ये सारी बुरी भावनाएं धूल के समान हैं। और जब आप सांस बाहर निकालते हैं तब इस धूल को अपने मुंह से पूरी तरह आकाश में उड़ा दें और आपके मन से नकारात्मक भावनाएं चली जाएंगी। क्योंकि ये थोड़ा गंभीर है, मैं फिर से दोहराती हूँ। गहरी सांस अंदर लेते समय जब हम पेट और छाती की तरफ हवा भरते हैं ऊपर, तब हमें ऐसे सोचना है कि जितनी भी बुरी ख्यालात हमारे मन में आ रहे हैं या जो भी हमें बुरा महसूस कराते हैं वो धूल के कण के समान हैं। वो धूल के कण हमारे छाती और पेट में तैर रहे हैं। अब जब हम सांस रोकते हैं तो उन धूल के कणों को एक बॉल में समती हुई बुरी भावनाओं की तरह महसूस कीजिए और जब सांस बाहर छोड़ते हैं तो उस धूल को आकाश में उड़ा दीजिए। एक बार मैं आपको करके दिखाती हूँ, फिर हम कम से कम तीन बार ज़रूर करेंगे, लेकिन रोज़ की ज़िंदगी में जैसा कि मैंने पहले कहा सात बार ज़रूर करना है। तो चलिए शुरू करके मैं आपको एक बार दिखाती हूँ, सिर्फ एक बार देखिए। गहरी सांस अंदर, जो भी आपके मन में बुरी भावनाएं हैं, जो भी नकारात्मक भावनाएं हैं, जो आपको बुरा महसूस कराती हैं, उन्हें धूल के कण के समान समझें और पेट में और छाती में तैरता हुआ महसूस करें। अब जब आपने सांस रोकी है तो उन धूल के कणों से एक बॉल बनी है जो आपकी बुरी भावनाओं को समेट चुकी है। अब सांस बाहर लें और वो धूल आकाश में उड़ा दें, यानी कि अपनी बुरी भावनाओं को आकाश में उड़ा दें।
ऐसा करने से आपको जितना भी बुरा महसूस होगा उसमें शत प्रतिशत कुछ ना कुछ कम ज़रूर हो जाएगा। चलिए अब हम शुरू करते हैं। मैं आपको गहरी सांस जब भी अंदर लेने बोलूँगी तब आप सारी बुरी भावनाओं को धूल के कण के समान समझते हुए एक बॉल बनाएंगे, सांस रोकेंगे और सांस बाहर फेंकते समय धूल के समान उसको मुंह से आकाश की तरफ उड़ा देंगे। गहरी सांस अंदर, सांस रोकिए, सांस बाहर, गहरी सांस अंदर, सांस रोकिए, सांस बाहर, गहरी सांस अंदर, धूल की बॉल बनाइए, सांस बाहर। एक आखिरी बार गहरी सांस अंदर, धूल के कणों की बॉल, सांस बाहर। जो भी भावनाएं आपको बुरा महसूस करा रही थी अब थोड़ा कम बुरा लग रहा होगा या पूरी तरह से ही बुरा नहीं लग रहा होगा। क्योंकि ये आखिरी तकनीक है तो अपनी आंखें थोड़ी देर तक बंद रहें, रखें। और आज आपने आठ तकनीक सीखी, इसके लिए अपने आप को सिर्फ शाबाशी ना दें, मन में शांति महसूस करें और बहुत ही अच्छा महसूस करें। और ऐसा प्रण लें कि रोज़ की ज़िंदगी में आप इनमें से कोई भी चार तकनीक या पांच तकनीक 20 मिनट सुबह उठते ही खाली पेट, दोपहर के खाने से पहले और शाम के खाने से पहले 20 मिनट से ज़्यादा 20 मिनट ज़रूर करेंगे। 20 मिनट से ज़्यादा चार तकनीक करने में नहीं लगता है, लेकिन याद रहे हर तकनीक को सात बार करना है। अब धीरे धीरे आंखें खोलिए और सहजता से मुस्कुराइए।
तो दोस्तों, मुझे तो बहुत ही हल्का महसूस हो रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। आशा करती हूँ कि आप सबको भी बहुत हल्का महसूस हो रहा होगा और बहुत अच्छा लग रहा होगा। और आप आज से रोज़ अपनी ज़िंदगी में इनमें से कोई चार तकनीक ज़रूर करेंगे। कैसे? जैसे मैंने अभी बताया, 20 मिनट लगते हैं चार तकनीक करने के लिए। सुबह खाली पेट, दोपहर के खाने से पहले और शाम के खाने से पहले अगर हम ये कर लें तो जो शुरुआत में मैंने आपको गुण बताए थे वो आप ज़रूर प्राप्त कर सकते हैं। वो क्या थे? साहसी बनना। हम साहसी बन चुके हैं। कौन सी सांस से? रोमांचकारी सांस से। उसके बाद क्षमाशील होना, सुशोभित रहना, स्वस्थ रहना, मन शांत रहना और हमारा ध्यान केंद्रित रहना। जितनी ज़्यादा ये सारी खूबियां हम में होंगी उतनी ही बेहतर हमारी ज़िंदगी होगी। आशा करती हूँ आप सबकी ज़िंदगी बहुत ही बेहतरीन हो और याद रहे, सही सांस सही ज़िंदगी। सही सांस लेने की क्षमता हमें एक बहुत अच्छी ज़िंदगी देती है। धन्यवाद।